Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacognosy में chapter number two, classification of drugs. छोटा चैप्टर है, एक ही लेक्चर में खत्म भी हो जाएगा, ठीक है ना। हैप्पी, ये जो एक लेक्चर रहेगा शायद एक थिंक I think एक घंटे का होना चाहिए, उसी में क्या उसी के आसपास रहेगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करें। तो क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग एक्चुअली क्या है, ड्रग ना लिख करके लिखा होना चाहिए था क्या, बताओ क्या लिखा होना चाहिए था? classification of crude drug लिखा होना चाहिए था। क्या लिखा होना चाहिए था? क्रूड ड्रग, है ना। ड्रग्स तो अपने, हाँ ये एक्चुअली हेडिंग होनी चाहिए classification of crude drugs. Drugs तो अपने वो भी आते हैं जो अपने रेडीमेड ड्रग आते हैं ना, सीसीओ में टैबलेट वगैरह। और यहां पर जो ड्रग बात कर रहे हैं हम लोग क्रूड, पत्ते, छाल, बीज, है ना, ऑयल है, तो उन सब की बातें यहाँ पे होने वाली हैं। तो क्रूड ड्रग है ना, कच्चा, स्टार्टिंग में किस फॉर्म में होता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो क्लासिफिकेशन की बात कर लें अगर हम लोग, तो हम सबको पता है हमें क्या करना है, ड्रग को क्लासिफाई करना है। तो क्या कह रहा है ये, the most important natural source. Natural source समझते हो ना, नेचुरल सोर्स मतलब जैसे कि नीम की बात करें तो नीम की पत्तियां, वो नेचुरल सोर्स है, कुदरती। The most important natural source of drugs are higher plants. अब हायर प्लांट्स क्या होते हैं? बड़े प्लांट्स। <laughs> हायर प्लांट्स का मतलब होता है प्लांट्स की अगर तुम लोग कैटेगरी पता हो, थोड़ा सा यहां पर हम लोग चलेंगे कहां, क्लास इलेवेंथ में। क्लास इलेवेंथ में हम लोगों ने प्लांट किंगडम पढ़ा होगा। क्या पढ़ा होगा? Plant kingdom. क्या पढ़ा था उसमें? सबसे पहले क्या थे? आल्गी थी, है ना। आल्गी के बाद क्या आए थे? ब्रायोफाइट्स आए थे। ब्रायोफाइट्स के बाद कौन आए थे? टेरिडोफाइट्स आए थे। कुछ याद आ रहा है? कोई बात नहीं, ये अपने कोर्स के लिए नहीं, जस्ट समझाने के लिए बता रहा हूं। टेरिडोफाइट्स आए थे, टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स के बाद कौन आए थे? जिम्नोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स आए थे। और जिम्नोस्पर्म्स के बाद कौन आ गए थे? एंजियोस्पर्म्स, फ्लावरिंग प्लांट, एंजियोस्पर्म्स, ठीक है ना। तो ये वाले प्लांट्स जो हैं एंजियोस्पर्म्स और जिम्नोस्पर्म्स, इनको हम लोग बोलते हैं हायर प्लांट्स। इनको हम लोग क्या बोल देते हैं? Higher plants. और इनको हम लोग क्या बोल देते हैं, ये तीन जो हैं इनको हम लोग बोल देते हैं लोअर प्लांट्स, क्योंकि ये इवोल्यूशन में बाद में आए हैं और प्लस बड़े भी हैं, एडवांस हैं, तो इनको हम लोग क्या बोलते हैं? हायर प्लांट बोल देते हैं। बात समझ में आई? तो हायर प्लांट्स का मतलब क्या रहेगा यहाँ पे? ज्यादातर एंजियोस्पर्म्स और जिम्नोस्पर्म्स। तो कहां से मिलते हैं हमको? हायर प्लांट से मिलते हैं, माइक्रोब से मिल जाते हैं, एनिमल से मिल जाते हैं, और मरीन ऑर्गेनिजम्स जो मरीन यानी कि समुद्र में पाए जाते हैं वहां से भी हमको मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो ये जो सोर्सेस ऑफ ड्रग हैं, तो हम लोग देख रहे हैं हमारे पास ड्रग के सोर्स हैं वो हर जगह से हैं, प्लांट से, माइक्रोब से, ठीक है। अब क्या कह रहा है, some useful products are obtained from minerals. जो मिनरल्स है वहां से भी कई बार कुछ चीजें मिल जाती हैं, that are both organic and inorganic in nature. जो मिनरल से हमको मिलते हैं वो दोनों ही होते हैं, ऑर्गेनिक कार्बन कंटेनिंग और इनऑर्गेनिक बिना कार्बन वाले, ठीक है। अब कह रहा है in order to study the individual drug. अब इतना सारा ड्रग मिल रहा है हमें, हर जगह से ड्रग मिल रहा है हमको। अब हमें क्या करना है, इनको स्टडी करना है।
एक अकेले ड्रग को one must adopt some particular sequence. किसी ड्रग को हम लोग स्टडी करना चाह रहे हैं तो हमें कोई सीक्वेंस फॉलो करना पड़ेगा। किस आधार पे स्टडी करें, कैसे करें, क्या सीक्वेंस लगाएं, ये भी है ये भी है, कैसे इन लोगों को आगे पीछे करके अरेंज करना है ना हमें। हम हमारे पास जब बहुत सारी चीजें होती हैं तो हम उसे अरेंज करते हैं, तो हमें कोई ना कोई सीक्वेंस देखना पड़ेगा, sequence of arrangement, and this referred as system of classification of drug. ये जब हम सीक्वेंस अरेंज करते हैं ड्रग का, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, classification of drug, है ना। कोई अल्फाबेटिकली करता है, एबीसीडी के आधार पे कर रहा है, कोई उनके मोड ऑफ एक्शन के आधार पे कर रहा है, कोई उनको केमिकल कॉन्स्टेंट के उनका तो केमिकल नेचर कैसा है उसके आधार पे कर रहा है। तो ये क्या हो गया, सबके सब क्लासिफिकेशन के तरीके हो गए हमारे पास, ठीक है ना। अब मेथड कैसा होना चाहिए, सिंपल होना चाहिए, इजी टू यूज होना चाहिए, आसानी से इस्तेमाल किया जा सके, और free from confusion and ambiguity. अब ये वर्ड आ गया एक, एम्बिग्यूटी या एम्बिगुअस, है ना। एम्बिगुअस कह लो, उसी से वर्ड बना एम्बिग्यूटी। एम्बिगुअस, एम्बिग्यूटी मतलब कंफ्यूजन, एम्बिगुअस या एम्बिग्यूटी मतलब कंफ्यूजन, है ना। तो जो क्लासिफिकेशन होना चाहिए उसमें किसी भी टाइप का कंफ्यूजन और एम्बिग्यूटी। अब कहोगे सर कंफ्यूजन कंफ्यूजन दो बार हो गया, एक कंफ्यूजन हो गया, एम्बिग्यूटी में हम लोग कहते हैं ना एक तरह से, अ, कोई चीज ओवरलैपिंग टाइप की नहीं होनी चाहिए और एकदम स्पष्ट होना चाहिए, है ना। और जो चीज स्पष्ट नहीं है उसको हम लोग कहते हैं एम्बिगुअस। कंफ्यूजन अलग हो गया, और जो चीज स्पष्ट नहीं है that is called ambiguous. Clear है? अब कह रहा है because of their wide distribution, बहुत जगह मतलब कहां ना कहां फैले हुए हैं। Each arrangement of classification has its own merits and demerits. तो हम लोगों ने जितनी तरीके के भी क्लासिफिकेशन अपनाए उनके अपने ही मेरिट थे, उनकी खासियत थी और उनकी कुछ डिसएडवांटेज भी थे, डीमेरिट्स भी थे। But for the purpose of study, study के पर्पज से the drugs are classified in the following different way. हम लोगों ने अभी तक क्या किया है, ड्रग को इन तरीकों से हमने क्लासिफाई कर चुके हैं। alphabetical classification किया है, है ना, एबीसीडी के आधार पर। टैक्सोनॉमिकल किया है, टैक्सोनॉमी क्या होती है, kingdom, phylum, class, order, family, genus, याद आया, क्लास 11 में पढ़ा होगा, है ना। मॉर्फोलॉजी के हिसाब से दिखते कैसे हैं, फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, उनका मोड ऑफ एक्शन कैसा होता है, chemical classification, उनका केमिकल नेचर कैसा है, केमिकल और टैक्सोनॉमिक, यानी कि यहां पर हम लोगों ने इसको और टैक्सोनॉमी दोनों कंबाइन करके देख रहे हैं किस टैक्सोनॉमी में कौन सा केमिकल है। और लास्ट में आता है sero taxonomic classification, this is not in the course but होता है ये, ठीक है ना। तो फिलहाल हमको कितने पढ़ने हैं, केवल 6 पढ़ने हैं हमको। बात समझ में आ गई? चलें आगे, अब स्टार्ट करते हैं फटाफट। alphabetical classification सबको पता है, alphabetical very simple, A B C D के आधार पर जो ए से स्टार्ट हो रहे हैं उनको ए पे लगा देंगे, बी से स्टार्ट हो रहे हैं बी से, सी से स्टार्ट हो रहे हैं सी से। इजी होता है ढूंढना, यहां पर क्या है हमको ढूंढना बड़ा आसान हो जाता है चीजों को। तो कह रहा है alphabetical classification is the simplest way of classification, सबसे सिंपल वे ऑफ क्लासिफिकेशन है। Crude drugs are arranged in alphabetical order of their Latin and English name. अगर वो लैटिन में है तो लैटिन में अल्फाबेटिकल रख देंगे, इंग्लिश में है तो इंग्लिश के हिसाब से अल्फाबेटिकल रख देंगे, ठीक है। इंग्लिश नेम को हम लोग कॉमन नेम भी कहते हैं। और समटाइम लोकल लैंग्वेज नेम, जो लोकल लैंग्वेज होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, वर्नाकुलर नेम भी कहते हैं। लोकल लैंग्वेज है ना, लोकल लैंग्वेज मतलब जैसे कि मान लो आ, किसी चीज को, जैसे हमारी कंट्री ले लें, एक ही चीज को आ, क्या कहते हैं, साउथ में कुछ और बुला रहे हैं, नॉर्थ में कुछ और बुला रहे हैं, ईस्ट में कुछ और बुला रहे हैं, वेस्ट में कुछ और बुला रहे हैं, तो अपनी जगह की लोकल लैंग्वेज होती है, उस लोकल लैंग्वेज के लिए इस्तेमाल क्या होता है word vernacular name. Some of the pharmacopoeias, कुछ फार्माकोपिया, कुछ dictionary and reference book, even कुछ reference book which classify crude drug according this systems are as follow. कौन कौन सी बुक्स या फार्माकोपिया है जो इस अल्फाबेटिकल ऑर्डर को फॉलो कर रही है? अपनी इंडियन फार्माकोपिया फॉलो करती है, ब्रिटिश फार्माकोपिया फॉलो करती है, ठीक है, ब्रिटिश हर्बल फार्माकोपिया फॉलो करती है, United State pharmacopoeia and national formulary, है ना, पढ़ चुके हैं इसके बारे में, हम जानते हैं अच्छे से, ये फॉलो करती है। ब्रिटिश फार्मास्यूटिकल कोडेक्स ये भी अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करता है, यूरोपियन फार्माकोपिया जो है ये भी अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करती है। तो वेरी इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन यहां से तुम्हारे पास बन के आएगा, classification of crude drug in Indian pharmacopoeia is according alphabetical order, pharmacological order, chemical मतलब सॉरी alphabetical classification के हिसाब से होता है, chemical classification के हिसाब से होता है। तो ये किसको फॉलो कर रहा है? alphabetical classification को फॉलो करता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब बात करें in European pharmacopoeia these are arrange according to their names in Latin, whereas भाई जो यूरोपियन होते हैं वो लोग लैटिन के हिसाब से अरेंज कर रहे हैं इसको, और यूनाइटेड फार्माकोपिया जो है वो British and British pharmacopoeia codex वो इनको अरेंज कर रही है इंग्लिश के हिसाब से, है ना, वहां की लैंग्वेज लैटिन है, यहाँ की लैंग्वेज इंग्लिश है, तो वो अपने उसी भाषा में लिख करके उसको अल्फाबेटिकल अरेंज कर देती है। मेरिट क्या है, इसकी खासियत क्या रहेगी? It is easy and quick to use, बहुत आसान है और आसानी से हम लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। There is no repetition of entry and is devoid of confusion. भाई अब जैसे ना डिक्शनरी होती है, कोई वर्ड रिपीट नहीं होता है तो कंफ्यूजन नहीं होगी, कोई रिपीट नहीं होगा, है ना, कोई भी चीज रिपीट नहीं होगी। In this system location, tracing and addition of drug entry is easy, है ना, नाम पता है, नाम फटाक से ढूंढ लेंगे, जैसे डिक्शनरी में शब्द ढूंढते हैं खटाक से ड्रग मिल जाता है हमको, ठीक है। तो लोकेश करना, लोकेशन उसको करना, ट्रेस करना या कोई ड्रग को हम ऐड करना, एंट्री करना चाहते हैं तो हमको ईजिली मिल जाता है, कहाँ पे किसकी एंट्री करनी बड़ा आराम से हो जाता है, ठीक है। आगे आते हैं, अगर हम इसके डीमेरिट की बात करें तो डीमेरिट की बात करें, there is no relationship between previous and successive drug entry. यानी कि मान लो एक ड्रग लिखा हुआ है यहां पर, ए से मान लो ए लास्ट ड्रग था, फिर ये बी आ गया इसके बाद, ठीक है, मान लो ए पहला ड्रग ए वन, ये दूसरा ड्रग, ये तीसरा ड्रग, तो इनका इनका आपस में कोई सिमिलैरिटी नहीं होती क्योंकि अल्फाबेटिकल है, कोई सिमिलैरिटी नहीं हो सकती है, है ना। जैसे क्लास में मान लो पहला ब-, पहला नाम है आभा और दूसरा नाम है अभय, तो अल्फाबेटिकल अरेंज कर रहे हैं हम लोग, बट ये लड़की है और ये लड़का, आपस में कोई सिमिलैरिटी नहीं है। तो ऐसी ड्रग के केस में होता है, अल्फाबेटिकल जब ऑर्डर करते हैं तो इनके आपस में कोई भी सिमिलैरिटी नहीं होती है, ठीक है।
ओके, एग्जाम्पल की बात करें तो एक एग्जाम्पल दे रखा है, ये ड्रग्स तुम लोग चाहो तो याद कर लेना धीरे धीरे करके। ए से acacia, benzoin, cinchona, dill, ergot, fennel, gentian, hyoscyamus, ipecacuanha, jalap, kurchi, liquorice, mints, nux vomica, opium, podophyllum, quassia, rauwolfia, senna, vasaka, wool fat, yellow bees wax और जियोडरी। ठीक है, तो ये एक अल्फाबेटिकल एक सीक्वेंस है, किस तरीके से हम लोग अरेंज कर रहे हैं, तो ये इस तरह से रहता है, ठीक है ना। अब अकेसिया इनमें आपस में कोई वो नहीं होगा, ठीक है, इसमें इसमें कोई आपस में रिलेशनशिप नहीं है, तो आगे पीछे वालों को कोई रिश्ता नहीं होता है। बात समझ में आ गई? तो अल्फाबेटिकल सिंपल है, अब तो ये मन से बना के लिख लोगे तुम लोग, दिमाग में छप गया होगा, ठीक है। अब आगे आते हैं, अब टैक्सोनॉमिकल। देखो टैक्सोनॉमिकल तुम लोग को अगर याद हो जो हम लोग पढ़ते थे क्या, किंगडम फाइलम, है ना। तो टैक्सोनॉमी की अगर मैं बात करूं तो याद है सबसे ऊपर क्या लिखते थे हम लोग, किंगडम, देन फाइलम या डिवीजन। क्या अंतर है दोनों में, फटाफट बताओ। डिवीजन इस्तेमाल होता है प्लांट के लिए, फाइलम इस्तेमाल होता है एनिमल के लिए। फिर क्या होता था, क्लास, फिर ऑर्डर, क्लास ऑर्डर, फिर होती थी फैमिली, है ना, फिर जीनस और फिर स्पीसीज, है ना। इन दोनों से मिलके बॉटनिकल नेम बनता था। याद आया? सात होते थे, एक दो तीन चार पांच छह और सात। ये जो हायरार्की होती थी, चेन होती थी, यही तो है अपना टैक्सोनॉमिकल। खत्म कहानी। यानी कोई ड्रग है, मान लो कोई ड्रग है डी वन, उसकी क्या स्पीसीज है, क्या जीनस है, क्या फैमिली है, क्या ऑर्डर है, क्या क्लास है, क्या डिवीजन है और क्या किंगडम, तो सबका प्लांट है ही, ठीक है। तो ये हो गया इसका टैक्सोनॉमिकल classification. उस ड्रग का क्या species, genus, family, order, class, ये सब हम डिसाइड करते हैं। तो टैक्सोनॉमिकली जब हम डिसाइड करते हैं या क्लासिफाई करते हैं तो उसके आधार पर रहता है। अब यहाँ पे कुछ बातें हमें समझनी है। Taxonomical classification is purely a botanical classification. Botanical होता है प्लांट का जो हम लोग रहता है, ठीक है ना, वनस्पति जो रहता है, and is based on principles of natural relationship and evolutionary development. अगर तुम लोगों को याद हो, ये जो क्लासिफिकेशन हम लोग करते हैं यहाँ पे इवोल्यूशनरी, कौन किसके बाद इवोल्यूशन में हुआ, कौन किसके बाद इवॉल्व हुआ। जैसे मैंने अभी बताया था, सबसे पहले कौन आए थे, अलगी आई थी, उसके बाद कौन इवॉल्व हुए, अलगी से आए ब्रायोफाइट, ब्रायोफाइट से टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट से जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म से एंजियोस्पर्म। तो इवोल्यूशनरी कौन किसके बाद हुआ, उसके आधार पर ये क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। They are grouped in kingdom, phylum, order, family, genus and species, ठीक है ना। उसके बाद as all the entire plants are not used as drug. अब होता क्या, पूरा पूरा प्लांट तो ड्रग की तरह इस्तेमाल होता नहीं है। Part of the plant is used as a drug, plant का कोई पार्ट एज ए ड्रग इस्तेमाल होता है। For example cinnamon bark, cinnamon का बार्क जो छाल होती है वो एज ए ड्रग इस्तेमाल हो जाएगी। Thus it is of no significance from identification point of view. Identification के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इस क्लासिफिकेशन का कोई मतलब नहीं है to put plants in a taxonomic order, है ना, क्योंकि हम उसका कोई पार्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। आगे आते हैं, अब कह रहा है table one give the account of main characters of various taxon. Taxon क्या होता है? वो कैटेगरी, ये जो कैटेगरी है ना, इनको टैक्सॉन बोल देते हैं। ये भी टैक्सॉन है, टैक्सॉन है, टैक्सॉन है, taxon, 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 seven taxon है, ठीक है ना। Uh, that contribute crude drug while table 2 gives the taxonomical classification of some drugs. तो देखो यहाँ पे हम बात करते हैं, ये याद करने की जरूरत नहीं है, जस्ट समझने के लिए है, ठीक है। देखो जो हमको क्या मिलता है, छोटी सी बात बताऊं मैं, अगर हमको एक ड्रग मिलती है अगार अगार, एक ड्रग मिलता है, अच्छा यहाँ पर ड्रग का नाम नहीं है, एफेड्रा, कोलोफोनी, ठीक है ना। तो ये हमको ड्रग मिल रही है। अब देखो अगार अगार हमें किससे मिलती है? थैलोफाइटा। थैलोफाइटा में कौन आ गया? अलजी और फंजाई, ठीक है। यहाँ पर है मेल फर्न, इसके अंदर कौन आ गया? टेरिडोफाइटा, कोलोफोनी और एफेड्रा जिम्नोस्पर्म से मिल रहे हैं, और यहाँ पे इनके नाम नहीं लिखे, अभी क्लासिफिकेशन देख लेंगे हम लोग। और फिर ये आ गए एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म एक्चुअली क्या होते हैं? फ्लावरिंग प्लांट है। कैसे प्लांट है? फ्लावरिंग, जो फूल देते हैं उनको एंजियोस्पर्म कहते हैं। जिनमें फूल नहीं आता है, फल आता है केवल, जिम्नोस्पर्म, इसमें फूल फल कुछ नहीं आता है। तो यहां पर हमें पूरा याद नहीं करना है, जैसे कि अलगी एंड फंजाई है ना, they differ in mode of nutrition. अब ये सब हमें याद करने की यहाँ जरूरत नहीं है कि अलगी मोड ऑफ न्यूट्रिशन अलग होता है। हमें सिर्फ समझना है कि प्लांट किंगडम एक दो, अब यहाँ पर कुछ बच्चे बोलेंगे सर ब्रायोफाइटा तो है ही नहीं, है ना, थैलोफाइटा के बाद क्या आता है? ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा इसलिए नहीं है क्योंकि उस, वहां से कोई प्लांट नहीं है, या वहां से कोई ऐसे प्लांट ज्यादा नहीं है या नहीं है जो हमको ड्रग्स प्रोवाइड करवाते हैं, इसलिए वो यहां पर नहीं है। तो हमको थैलोफाइटा से, टेरिडोफाइटा से, जिम्नोस्पर्म से, एंजियोस्पर्म से, इन सबसे हमको ड्रग्स मिलती है, ठीक है ना। तो ये इनका क्या है, छोटा सा क्लासिफिकेशन कर रखा है प्लांट किंगडम का। अब अगर हम बात करें टैक्सोनॉमिकल का, जो ओरिजिनल क्लास, अच्छा, आ, थैलो, इसमें एंजियोस्पर्म में दो टाइप के प्लांट होते हैं, डाइकॉट और मोनोकॉट। डाइकॉट कौन होते हैं? दो बीज वाले, यानी कि मूंगफली का दाना देखा है, तोड़ोगे तो दो में टूट जाएंगे, वो है डाइकॉट। मोनोकॉट, गेहूं का बीज दो में टूटता है क्या? नहीं। चावल दो में टूटता है क्या? नहीं। तो ये क्या आ जाएंगे? मोनोकॉट। सीड के आधार पर, सीड अगर दो पत-, दो टुकड़ों में टूट जाएगा तो डाइकॉट, एक में टूटेगा तो मोनोकॉट। अब एंजियोस्पर्म में जो डाइकॉट है उसमें कौन कौन आ गया? Coriander, capsicum. मोनोकॉट में कौन कौन आ गया? कॉल्चिकम, वेनिला, है ना। तो इस तरीके से ये ड्रग हमको मिल रही है एंजियोस्पर्म से, ये एक मोनोकॉट है और एक डाइकॉट है। तो अब बात समझ में आ रही होगी कि हम लोगों ने क्यों इसको यहाँ पर थोड़ा सा समझने की कोशिश करी है कि जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, टेरिडोफाइटा, थैलोफाइटा क्या चीजें हैं और एंजियोस्पर्म के अंदर मोनोकॉट, डाइकॉट क्या चीजें हैं। अब देखो क्लासिफिकेशन की बात करें तो क्लासिफिकेशन किस हिसाब से है। ड्रग क्या है? अगार। इसकी फैमिली क्या है? जेलिडिएसी। इसका ऑर्डर क्या है? जेलिडिएल्स। और ये इसका फाइलम क्या है? थैलोफाइटा, ठीक है ना। क्या है ये? थैलोफाइटा। क्लियर है। अब इसमें हम लोग बात करें अगर नेक्स्ट मेल फर्न, पॉलीडिएसी इसकी फैमिली हो गई, ऑर्डर क्या हो गया? फिलिएसी हो गई, फाइलम क्या आ गया? टेरिडोफाइटा आ गया, जिसके अंदर लिवरवॉर्ट्स और मॉसेस सब आते हैं। किंगडम की जरूरत नहीं है यहाँ, किंगडम क्या होगा भाई? किंगडम तो सबके प्लांट ही है, यहाँ पर सबका किंगडम क्या है? प्लांट है।
जिम्नोस्पर्म की बात करें तो एफेड्रा कोलोफोनी, इसकी फैमिली एफेड्रेसी पिनेसी, तो ये ड्रग फैमिली ऑर्डर है ना, तो उसके हिसाब से यहाँ पर क्या है, क्लासिफिकेशन हो रखा है। ये एंजियोस्पर्म में मोनोकॉटिलेडन्स, ठीक है ना, लिलियोफोरे लिलिएसी फैमिली है, कोल्चिकम ड्रग है, जिसमें डायसोरा मिलेगा वो डायसोरेसी फैमिली है, वेनिला मिलेगा उसकी फैमिली क्या है, ऑर्चिडेसी है, ठीक है। और ऑर्डर क्या है इसका, माइक्रोस्पर्मी। अब ये माइक्रोस्पर्मी का मतलब क्या है इसका, यहाँ पे मैं डिटेल में नहीं जाना है, तुम्हें इसमें से कोई एक या दो, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट तुम्हें लग रहे हैं, मतलब जो इंपॉर्टेंट बता दूंगा बाद में, फिलहाल कोई एक या दो तुम लोगों को क्या है इसमें से लर्न कर लेना है, ताकि तुम क्या करो, अगर आ जाता है तो उसमें एक या दो लिख सको, वो पूरा उतना याद करने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। हाँ, यहाँ पर एक काम ये कर सकते हो, थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, इसकी एक एक लाइन, इसमें कौन आ गया, अल्जी फंजाई, इसमें कौन आ गए, टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट, ओके, ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, derive its name from the ferns, ठीक है, इसमें कुछ ज्यादा लिखने के लिए नहीं, इसका एग्जांपल याद कर लेंगे सीधा सीधा, ठीक है। जिम्नोस्पर्म में लिख लेंगे, जिम्नोस मतलब नेकेड एंड स्पर्म मतलब सीड, जिसका सीड नेकेड होता है, दिखाई पड़ता है ना, जैसे कि हम लोग बात करें आम, आम का सीड अंदर होता है, छुपा हुआ होता है, ठीक है। एंजियोस्पर्म के अंदर आम आ जाएगा, angiosperm means enclosed seed because the ovule, अब ये इतना याद नहीं रहेगा तुम लोगों को, तो इनक्लोज सीड मतलब सीड जो होता है फल के अंदर होता है, इसमें फल ही नहीं होता है, सीड पूरा बाहर रहता है, ठीक है, तो नेकेड सीड रहता है। तो एक एक लाइन में ये होते क्या हैं और इनके अंदर ये एग्जाम्पल की पहले तो ये क्लासिफिकेशन हो गया, फिर actual classification, taxonomical classification of some crude drug, ये एक्चुअल क्लासिफिकेशन है। बात समझ में आ रही है? थोड़ा सा लर्निंग है, थोड़ा सा रटने वाला है, थोड़ा सा याद करने वाला है। बात समझ में आई? अब मेरिट क्या है? Taxonomical classification is helpful for studying evolutionary development. एक ड्रग का दूसरे ड्रग से इवोल्यूशनरी मतलब कौन किसके बाद आया होगा, उसका इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट को हमको समझने में आसानी रहती है। बट डिमेरिट क्या है? This system also does not correlate in between the chemical constituent. एक ड्रग का पैदाइश दूसरे के बाद हुई, बात समझ में आई, लेकिन आपस में केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट का क्या रिश्तेदारी है वो समझ में हमें नहीं आता है, ठीक है ना। Chemical constituent and biological activity of the drug, दो ड्रग के बीच की जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है कि बॉडी में जाकर क्या अफेक्ट करेंगे, उनके आपस के बीच में जो केमिकल नेचर है वो आपस में कोरिलेट हम लोग यहां से नहीं कर पाते हैं। यहां से हम केवल ये कोरिलेट कर पाते हैं, क्या कोरिलेट कर पाएंगे कि हाँ भैया देखो, ठीक है ना, कि अगार पहले आया होगा, मेलफन बाद में आए होंगे, उसके बाद एफेड्रा आया होगा, उसके बाद कोल्चिकम आया होगा, है ना। तो इवोल्यूशन के हिसाब से सबसे पहले अगार अगार आगे होंगे, तो हमको इवोल्यूशन का ट्रेंड पता चल जाता है कि कौन किसके बाद है, इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट। बात समझ में आ रही है? नाउ द मॉर्फोलॉजिकल इंपॉर्टेंट, अब एक चीज बता दूं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से आने की संभावना 90%।
एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो morphological classification से क्वेश्चन आने की संभावना 90% रहती है, वरना 80% तो मान के चलो, यानी कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से। मॉर्फोलॉजी मतलब, मॉर्फोलॉजी मतलब ऊपरी, मॉर्फोलॉजी मतलब ऊपरी, जैसे ऊपर से कोई चीज कैसे दिख रही है, ठीक है। In this system the drugs are arranged according to the morphological और एक्सटर्नल कैरेक्टर। एक्सटर्नल मतलब ऊपर से कैसे दिखाई पड़ रहा है, of the plant part, plant के पार्ट का या एनिमल पार्ट का, that is which part of the plant is used as a drug, that is leaves, roots, stem etcetera. तो ऊपर के हिसाब से रूट है, स्टेम है, फल है, क्या है जो ड्रग की तरह इस्तेमाल हो रहा है, उसका मॉर्फोलॉजी देख करके हम लोग इसको क्या करेंगे, क्लासिफाई कर लेंगे, ठीक है, कि ये ड्रग लीव्स है, ये ड्रग रूट है। The drugs obtain from direct part of the plants, plant के डायरेक्ट पार्ट से कोई जो ड्रग ऑब्टेन होती है and containing cellular tissues, very important, mark करेंगे इस बात को। इसके अंदर क्या रहते हैं, cellular tissues are called organised drug. ऐसे ड्रग्स जो प्लांट के डायरेक्ट पार्ट के, प्लांट का direct part as a drug इस्तेमाल हो रहा है, जैसे राइजोम, राइजोम क्या होती है, जिंजर अपनी अदरक, बार्क छाल होगी, पत्ते नीम के पत्ते हो गए, फ्रूट या entire plant, hairs and fibres जो रेशे निकलते हैं प्लांट के अंदर से। अगर ये सब चीजें मतलब प्लांट का डायरेक्ट पार्ट कोई है, एक प्लांट उगता है ना, उसका कोई डायरेक्ट पार्ट हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो वो कहलाता है ऑर्गेनाइज्ड ड्रग, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। The drugs which are prepared, drug which are जो प्रिपेयर करी जाती है from plants by intermediate physical process, कोई प्रोसेस हमने करी और फिर वो ड्रग को हमने क्या किया, बनाया, यानी कि प्लांट का पार्ट डायरेक्ट इस्तेमाल नहीं हुआ। कैसे, लाइक इंसीजन, रबड़ का पेड़ होता है, है ना, या जो क्या रहेगा हमारे पास, उसमें हम लोग क्या मारते हैं, कट मारते हैं। जो एलॉय जूस होता है पत्ते में हम लोग कट मारते हैं, उसके अंदर से फिर रस निकलता है, वो प्लांट का पार्ट तो नहीं है, वो हमने कट मार के उसके अंदर का जूस निकाल लिया है। ऊपर क्या था, डायरेक्ट प्लांट का कोई पार्ट था, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि हमने कट मार दिया, उसके अंदर रस निकल रहा है, है ना। तो इस टाइप की चीजें जो अब जो रस निकल रहा है उसमें कोई ऑर्गेनाइज फॉर्म भी नहीं होगी, मतलब कोई सेल वगैरह टाइप की चीजें नहीं होंगी। तो जब सेलुलर नहीं है, ऑर्गेनाइज नहीं है, तो ये क्या कहलाएँगे, अनऑर्गेनाइज, ठीक है। इंसीजन मतलब कट, सुखा लेते हैं और एक्सट्रैक्ट करते हैं with a solvent and not containing any cellular plant tissue. Plant का सेल का पार्ट नहीं होता उसके अंदर। भाई तुम पत्ते के अंदर से जो जूस निकालते हो, एलॉय निकाला, उसके अंदर कोई सेल है क्या? नहीं है। And are called unorganised drugs. क्या कहा जाता है इसको? Unorganised drug. Aloe juice, aloe vera का जो जूस होता है, ओपियम लेटेक्स है ना, जो ओपियम क्या होता है अपना, हम्म, गांजा, जो अफीम वगैरह रहती है, अगार अगार, गंभीर, जेलेटिन, ट्रैगाकांत, बेंजोइन, हनी, शहद, शहद का सेल होता है उसके अंदर नहीं होता है, bees wax, lemon grass etcetera are example of unorganised drug. तो वेरी क्लियरली दिमाग में अनऑर्गेनाइज्ड सेल नहीं होते हैं, लिक्विड फॉर्म में रहता है, उसको फिर ठोस हो जाता है, तो उसको हम फिर ड्रग की तरह इस्तेमाल कर लेते हैं। ऑर्गेनाइज में हम लोग प्लांट का कोई डायरेक्ट पार्ट इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है?
अब थोड़ा सा डिफरेंस देख लेते हैं इसके हम लोग, ठीक है। तो क्या डिफरेंस है? Organised drug, these may be of plant और एनिमल ओरिजिन, ये प्लांट और एनिमल ओरिजिन दोनों का हो सकता है। These may be of plant, animal और मिनरल ओरिजिन, मिनरल भी हो सकते हैं इसमें क्योंकि अनऑर्गेनाइज्ड है तो मिनरल भी हो सकती है। These are direct part of plant और एनिमल, प्लांट और एनिमल का डायरेक्ट पार्ट होता है। These are the product of plant और एनिमल, प्लांट और एनिमल का प्रोडक्ट जो होता है उसमें कोई चीज बनती है वो होता है unorganised. These have cellular structure, they do not have well defined cellular structure, है ना, कोई वेल डिफाइंड सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं होता है। Generally identified by morphological character, पत्ता है कि रूट है कि राइजोम है। Generally identified by organoleptic property, हम इसको कैसे ढूंढते हैं? रस जैसा निकला, टेस्ट किया, अच्छा कड़वा है, अच्छा मीठा है, ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टी है ना। हम उसको ऐसे ऐसे तो निकलता है जैसे जूस निकलता है, पानी जैसा होता है वो, तो हम उसको नहीं चेक कर सकते ना क्या चीज़ है वो। चार चीज़ों को लिक्विड डाल ला के रख दो हमारे पास, तो उसको एलॉय जेल है कि कुछ और है कैसे पता चलेगा? टेस्ट, टेस्ट करेंगे उसको तो organoleptic correct property. Example digitalis leaf, digitalis का leaf, cinchona bark and ephedra stem, इसका जो स्टेम होता है, अगार अगार, जेलेटिन और हनी। तो ध्यान रखेंगे ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज का, ठीक है ना। आगे आते हैं, अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल है, ढेर सारे दे दिए मैंने, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए क्या है, जैसे वुड, वुड की बात करें तो ऑर्गेनाइज में लकड़ी होती है, क्वासिया, सैंडलवुड इंपॉर्टेंट हो गया, रेड सैंडलवुड, ठीक है ना। फिर बात करें लीव्स, डिजिटैलिस हो गया, यूकेलिप्टस हो गया, देखो मिंट आ गया, सेना आ गया, तुलसी आ गई, तुलसी के बाद अपना और बेलाडोना आ गया, टी आ गया। देखो है कितने कॉमन नाम आ गए, कितने ही कॉमन नाम आ गए, तुलसी, टी, बेलाडोना, मिंट। बार्क की बात करें, छाल की, अर्जुन की छाल, अशोका छाल, सिंकोना, और ये तो पता ही है, सुने होंगे इनको तो, ऐसा तो है नहीं इनको नहीं सुना होगा। फ्लावरिंग पार्ट की बात करें, क्लोव, लौंग, लौंग जो खाते हैं ना। फिर उसके बाद करें सेफ्रॉन आ गया अपने पास, ये दो पार्ट हम लोग जानते हैं। फ्रूट्स की बात करें, आंवला, उसके बाद आ, बिटर ऑरेंज पील है ना, संतरे की छाल, कैप्सिकम, उसके बाद बात करें हम लोग कार्डेमम, इलायची, कोरिएंडर धनिया, ठीक है, फेनल सौंफ, लेमन पील है ना, नींबू की छाल, और फिर क्या आ जाएगा टेरामिंड, हल्दी, है ना। तो ये सब अपने कॉमन कॉमन है। सीड की बात करें तो सीड में हम लोग क्या, ब्लैक मस्टर्ड जो सरसों का बीज, उसका सूरजमुखी, हाँ जो सर, सरसों का बीज होता है, कार्डेमम का बीज हो गया, उसके बाद ईसब गुला है ना, ईसब गोल जिसे कहते हैं हम लोग। Then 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 nux vomica का आता है और लिनसीड आते हैं ये, ठीक है ना। और ये आगे इसके अंदर, ठीक है। तो है ना कुछ कॉमन कॉमन रूट्स की बात करें, रूट्स और राइजोम की, तो कौन कौन जिनको तुम लोग जानते हो, जानते किसको और बताऊं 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 कौन, गार्लिक, है ना, रूट्स एंड राइजोम, गार्लिक आ गया अपना, जिंजर आ गया, जिंजर का जिनसेंग सुना होगा तुम लोगों ने, देन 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 उसके बाद राउवोल्फिया सुना होगा, टर्मरिक, ठीक है ना, और ये अपने नाम आ रहे हैं, ठीक है ना, ये कॉमन नाम है, सुने होंगे तुम लोगों ने। प्लांट्स एंड हर्ब्स, ठीक है, पूरा पूरा प्लांट, अर्गोट है, अफेड्रा है, ये शायद ना सुने हो लेकिन करना पड़ेगा यार, ठीक है। उसके बाद हम लोग दतूरा सुना होगा, ठीक है। हेयर्स एंड फाइबर्स, कॉटन जो रेशा होता है, देन जूट, सिल्क, है ना, ये तो नाम सुने होंगे। तो इस तरीके से तुम क्या कर सकते हो, उनको इजीली जो सुने हुए हैं वो याद करने। इसी तरह अनऑर्गेनाइज की बात कर लो, ड्राइड लेटेक्स, ड्राइड लेटेक्स मतलब जब कट मार दो उसके अंदर जो निकलेगा, पेड़ में कट मार दो, है ना, उसके अंदर जो निकलेगा उसको सुखा लो तो वो लेटेक्स कहलाता है। ओपियम, अफीम जानते हो, ड्राइड जूस एलॉय का हो गया, ड्राइड एक्सट्रैक्ट अगार अगार हो गया, ब्लैक कतेचू, पेल कतेचू, ये अभी आएंगे आने वाले चैप्टर में, वहां पे तुमको बाकायदा दिखाई पड़ेंगे ये। वैक्सेस की बात करें तो बीज वैक्स, स्पर्मेसेटाई, ठीक है ना। उसके बाद बात करें अगर हम लोग, हम्म, ओके, गम्स हैं, रेजिन्स हैं। गम्स में कौन कौन आ जाएगा, यहाँ पे शायद तुम लोग नाम ना जानते हो, बट ग्वार गम और ट्रैगाकांत कॉमन है ये। रेजिन की बात करें तो एसोफाइडिडा, हींग, ठीक है ना। तो इस तरीके से काफी कॉमन है। वोलेटाइल ऑयल की बात कर लें, टर्पेंटाइन ऑयल सुना होगा तुम लोगों ने, ठीक है, रोजमरी ऑयल सुना होगा तुम लोगों ने, उसके बाद यूकेलिप्टस ऑयल सुना होगा तुम लोगों ने, कैम्फर ऑयल सुना होगा तुम लोगों ने, फिक्स्ड ऑयल, एनिमल प्रोडक्ट भी, ठीक है ना। तो इसमें जो जो नाम सुन रखे हैं उनको तुम लोग क्या करोगे, याद करने की कोशिश करोगे। मेरिट की बात करें, morphological classification is more helpful to identify and detect adulteration. Adulteration मतलब जब मिलावट होती है ना, तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर हमको पता है कि ये जड़ है, इसके अंदर कोई और चीज डाल देंगे तो आपको समझ में आएगा जड़ वाला था, इसके अंदर ये पार्ट कुछ अलग सा आ गया है। तो अडल्ट्रेशन, मिलावट पकड़ने में बड़ी आसानी हो जाती है। This system classification is more convenient, ज्यादा आसान है ये फॉर प्रैक्टिकल स्टडी, दिखती है सामने साफ साफ, ये जड़ है, ये लीफ है, है ना। Specially when the chemical nature of the drug is not clearly understood. अगर केमिकल नेचर नहीं पता तो morphological is the best way. बात समझ में आ गई। डीमेरिट क्या है? Main drawback of morphological classification is that there is no correlation of chemical constituent with the therapeutic action. Chemical और थेरेपेटिक एक्शन के आपस में हम लोग कोरिलेशन नहीं कर पाते हैं। रिपीटिशन ऑफ ड्रग और प्लांट्स ऑकर, रिपीटिशन हो सकता है, है ना, एक ही प्लांट का पार्ट दो तरीके से इस्तेमाल हो सकता है, तो रिपीटिशन होने की संभावना हो जाती है, ठीक है। Then pharmacological classification, very simple. Pharmacology पढ़ चुके हैं, क्या होती है pharmacology? Effect of drug on the body, drug का बॉडी के ऊपर क्या इफेक्ट आ रहा है। तो grouping of drug according their pharmacological action, हमारी बॉडी पर क्या इफेक्ट डाल रहा है उसके आधार पर हम लोग क्या करते हैं, इसे क्लासिफाई कर देते हैं। और ऑफ मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट, उसका सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है उसके आधार पर, और देयर थेरेपेटिक यूज, उसका थेरेपेटिक यूज क्या है। तो फार्माकोलॉजिकल में कुछ भी कर सकते हो। तो तुम लोग एक चीज याद रखना, सारा ये सब यहां से हटा देना, और के बाद ये सब हटा देना, ठीक है, फार्माकोलॉजिकल एक्शन याद रहेगा। जब हम लोग फार्माकोलॉजिकल एक्शन के आधार पर इसको क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, फार्माकोलॉजिकल classification कहते हैं या थेरेपेटिक classification ऑफ ड्रग बोल देते हैं। This classification is more relevant and is mostly a followed method, बहुत ज्यादा रिलेवेंट है और क्या है, सबसे ज्यादा फॉलो किया जाता है। Drug like digitalis, squill and strophanthus having cardiotonic, ये कैसे हैं, कार्डियोटोनिक है, हार्ट के लिए अच्छे हैं। Are grouped irrespective of their part used, और ये कार्डियोटोनिक है ना तो सबको एक ही में ग्रुप कर देते हैं कि ये सब के सब कार्डियोटोनिक है, इररेस्पेक्टिव ऑफ देयर पार्ट, कौन सा प्लांट का पार्ट इस्तेमाल हो रहा है हमें उससे मतलब नहीं है, सबके सब कार्डियोटोनिक है तो एक में रख दिया हमने। Irrespective of the plant part used and phylogenetic relationship, और उनके आपस में फाइलोजेनेटिक का मतलब होता है इवोल्यूशनरी जेनेटिक रिलेशनशिप क्या, हमें उससे फर्क नहीं पड़ता, क्या उनका इफेक्ट है उसके आधार पे हम लोग एक ही ग्रुप में डाल देते हैं। और the nature of phyto constituent they contain, है ना, हमें फर्क नहीं पड़ता उसका कौन सा पार्ट इस्तेमाल हो रहा है, क्या फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप है, या उसका फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट प्लांट के अंदर का केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या, हमें फर्क नहीं पड़ता, उसका इफेक्ट के आधार पर हम उसे ग्रुपिंग कर देते हैं। तो ये कुछ यहाँ पे दे रखे हैं, देखो जरा, एंटी कैंसर ड्रग कौन से आ गए, vinca, podophyllum, taxus, anti inflammatory colchicum, turmeric, anti amoebic है ना, ipecac root, kurchi bark, anti asthmatic, anti helminthic, then anti spasmodic. तो ये कुछ कैटेगरीज हैं ड्रग की, ठीक है। स्पास्मोडिक क्या होता है, दर्द के लिए, एस्ट्रिंजेंट हो गया, एनाल्जेसिक दर्द के लिए हो गया, बिटर टॉनिक, कार्मिनेटिव आ गया, परगेटिव जो उल्टी वगैरह में क्या पेट साफ करवाते हैं हमारा, खांसी के लिए हो गया, ये कार्डियोटोनिक हार्ट के लिए आ गया, ट्रैंकुलाइजर सुला, सुला देते हैं हमको। तो जो ड्रग के जो इफेक्ट है उसके आधार पर हमने उनको एक ही में डाल दिया। क्लियर है? तो सारना याद करते हो, जो तुमको लगता है आसान है, जो तुमको लगता है तुमने पढ़ रखे हैं, वो चार पांच अपने याद रख लोगे एग्जाम्पल के लिए। क्लियर है? मेरिट डीमेरिट की बात कर लें। This system of classification can be used for suggesting substitute of drug. हमें यहाँ पे एक चीज आसानी हो जाती है कि अच्छा आ, कैंसर का विंका नहीं है, चलो पोडोफाइलम ले लो, वो भी एंटी कैंसर है ना, हमें एक सब्स्टिट्यूट मिल जाता है। ठीक है, जैसे मान लो एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी या एनाल्जेसिक है, ओपियम नहीं है, चलो पोपी ले लो, जो मौजूद है ना, दो में से कोई एक मौजूद है, हमको समझ में आता है कि एक की जगह हम दूसरा ले सकते हैं, सब्स्टिट्यूट देने में हमारे लिए आसानी हो जाती है। Okay, of drug if they are not available at the particular place और पॉइंट ऑफ टाइम। तो यहां से हमें क्या सब्स्टिट्यूट देना आसान हो जाता है। डीमेरिट की बात करें, drugs having different action on the body get classified separately in more than one group, that causes ambiguity. जो, uh, drugs having different action on the body, एक ड्रग के बॉडी पे हो सकता है एक से ज्यादा इफेक्ट हो, है ना। सपोज कोई एक ड्रग है, उसका एनाल्जेसिक भी है, परगेटिव भी है, एक्सपेक्टोरेंट भी है। अब वो एक ड्रग ना इन तीनों में, एग्जाम्पल की तरह बता रहा हूं, वो इन तीनों में काम करेगा, यानी कि एक ड्रग तीन जगह आ गया, अब कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी। बात समझ में आई? अब क्या होगी, कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी। तो वही यही कह रहा है, drugs having different action on the body get classified separately In more than one group that causes ambiguity, जिसकी वजह से एम्बिग्यूटी स्पष्टता खत्म हो जाती है एंड कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। Cinchona is anti malaria, uh, malarial drug because of presence of quinine. Example हो रहा है, सिंकोना क्या है, एंटी मलेरियल है, but can be put under the group of the drug affecting heart. Heart वाले ग्रुप में भी इसे रखा जा सकता है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर anti arrhythmic action of quinidine, जो एंटी एरिथमिया यानी कि जो हमारे पास क्या था सिंकोना है, वो क्या है, दो ग्रुप में उसको हम लोग कैटेगराइज कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि उसके, क्योंकि उसके दो इफेक्ट हमको देखने को मिल रहे हैं। अब यहां पर ये एक कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है, ठीक है ना, बात समझ में आई? तो सिंपल है, यहां पर कुछ बहुत ज्यादा हमें समझना नहीं है, समझ लो फिर इसको दिमाग से लिख लेंगे हम लोग, ठीक है ना। Now chemical classification. अब chemical classification की बात करें, यानी कि केमिकल ड्रग के अंदर कौन सा केमिकल है उसके आधार पर हम क्लासिफाई कर देंगे। सिंपल एक लाइन में डेफिनेशन लिख के खत्म करो, एक उदाहरण दे दो, ठीक है। The crude drugs are divided into different group according to the chemical nature of their most important constituent. उसका केमिकल नेचर क्या है उसके आधार पर हम उसे क्या कर देंगे, डिवाइड कर लेंगे। Since the pharmacological activity and therapeutic significance of the crude drugs are based on the nature of their chemical constituent, जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है उसी के आधार पर उसकी फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी या थेरेपेटिक एक्टिविटी होती है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर इसको क्या कर लें, वो एक्शन के आधार पर हो गया, यहाँ पे हम केमिकल के आधार पर कर रहे हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट हो जाता है। The chemical classification of drug is dependent upon the grouping of drug with identical constituent, ठीक है ना। तो अगर एक जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट है तो उनको हम एक ही में क्या कर देंगे, ग्रुप कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल दे रहा है, an out of the this classification is as follow, ठीक है ना। एक क्लासिफिकेशन का यहाँ पे एक वो दे रखा है, जैसे कि मान लो carbohydrates, carbohydrates are polyhydroxy aldehyde, क्या केमिकल है इनके अंदर, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और कीटोन्स होते हैं, containing an unbroken chain of carbon atom, जिनके अंदर ये वाला केमिकल पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट भी तीन तरीके से होते हैं, गम के रूप में हो सकते हैं, म्यूसिलेज के रूप में हो सकते हैं या किसी और फॉर्म में हो सकते हैं। तो गम के रूप में होंगे तो उसे अकेसिया, ट्रैगाकांथ, ग्वार गम को हमने गम, गम कार्बोहाइड्रेट में डाल दिया, प्लांटेगो सीड को म्यूसिलेज वाले में डाल दिया, starch, honey, agar, pectin, cotton को हमने अदर वाले कार्बोहाइड्रेट में डाल दिया। तो कार्बोहाइड्रेट की भी हमारे पास क्या है, तीन कैटेगरी आ गई, गम, म्यूसिलेज, अदर्स, ठीक है ना। अब कौन सा वाला कार्बोहाइड्रेट है उसके आधार पर हम इसको क्या कर देंगे, क्लासिफाई कर देंगे। बात समझ में आ रही है? Glycosides, glycosides are compound which upon hydrolysis give rise to one और मोर शुगर। ग्लाइकोसाइड्स क्या होते हैं, जो हाइड्रोलिसिस होने पर, टूटने पर एक से ज्यादा क्या करते हैं, शुगर देते हैं, यानी कि शुगर पार्ट और एक नॉन शुगर पार्ट आता है जिसे हम एग्लाइकोन कहते हैं। अब इसके अंदर देखो कितने पार्ट हैं, एक एंथ्राक्विनोन होता है ग्लाइकोसाइड, ठीक है, एक सपोनिन ग्लाइकोसाइड होते हैं, साइनोफोर ग्लाइकोसाइड्स होते हैं, आइसोथायोसाइनेट होते हैं, कार्डियक ग्लाइकोसाइड होते हैं, बीटर ग्लाइकोसाइड होते हैं। तो केमिकल थोड़ा थोड़ा अलग हो जाता है, लेकिन टूटने पर ये सबके सब देंगे क्या, ग्लाइकॉन और एक ग्लाइकॉन, लेकिन उनका अंदर का जो केमिकल होता है यानी कि शुगर वाला पार्ट होता है, नॉन शुगर वाले पार्ट होते हैं, वो थोड़े से अलग अलग हो जाते हैं। तो इसके अंदर एलॉय आ गया, इसमें क्विलिया आ गया, इसमें वाइल्ड चेरी बार्क आ गया, मस्टर्ड आ गया, डिजिटैलिस आ गया। तो यहाँ पर क्या ग्लाइकोसाइड्स भी क्या है, टूटने पर जो कुछ शुगर देते हैं उनको तो ग्लाइकोसाइड बोल दिया। अब इनकी कैटेगरी भी अलग अलग है। एंथ्रोक्विनोन में किनो, एन, किनोन आ रहा है, ठीक है, सेपोनिन में अलग आ रहे हैं, साइनोफोर में अलग आ रहे हैं, आइसोथायोसाइनेट में थायोसाइनेट वाला ग्रुप आ रहा है। तो इस तरीके से क्या है कि हमने इसको कैटेगराइज कर दिया। Now tannins, tannins are complex organic non nitrogenous derivative. तो केमिकल का सारा खेल है, है ना, क्या खेल है, टेनिन्स कैसे है, non nitrogenous derivative of polyhydroxy benzoic acid, सारा केमिकल का खेल है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट भी, ठीक है ना, ध्यान रखना। एग्जाम्पल क्या आएगा, पेल कतेचू, ब्लैक कतेचू, अशोका आ गया, बार, गाल्स, मायरोबालन, बहरा, आंवला, ये सब इसके अंदर आ जाते हैं। अच्छा, कुछ चीजें अगर एक बार में याद ना हो तो ये परेशान नहीं होना, केवल ये पढ़ लो, समझ लो, फिर आगे आगे जैसे चैप्टर आते जाएंगे इनमें बहुत सारी चीजें रिपीट होते चली जाएंगी। ये पेल कतेचू, नॉन नाइट्रोजन, ये बहुत सारी बातें क्या होंगी, रिपीट होंगी। जब रिपीट होंगी तो तुम्हें चीजें समझ में आएंगी और चीजों को कोरिलेट करना तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा। Then volatile oil, volatile oil क्या होते हैं, जो उड़ जाते हैं। इनके अंदर क्या पाए जाते हैं, मोनोटर्पिन्स एंड सेस्क्यूटर्पिन्स पाए जाते हैं, इसकी वजह से वोलेटाइल होते हैं। किन के अंदर होते हैं, सिन्नामन, फेनल, कैरावे, उसके आधार पर कर दिया हमने, ठीक है। अगर लिपिड्स यानी कि फैट, फैट भी कितने टाइप का है, फिक्स्ड ऑयल होता है, फैट फैट हो सकता है या वैक्स के रूप में फैट हो सकता है। उसके आधार पर तीन कैटेगरी कर दी लिपिड की, वैक्स के अंदर बीस वैक्स आ गया, थियोबर्मा, थियोब्रोमा आ गया, कैस्टर ऑयल आ गया इसके अंदर फिक्स्ड ऑयल में। रेजिन्स, रेजिन्स क्या होते हैं, जो हम लोग मैंने बताया ना, कट मारते थे प्लांट के अंदर से निकलते हैं, रेजिन्स होते हैं। Complex mixture of compound like resinol, resin acid, resinotanols and resins, ये केमिकल्स के नाम है। रेजिन्स के अंदर क्या क्या रहता है, रेजिनॉल रहेगा, रेजिन रहेगा, रेजिनिटॉल रहेगा और रेजिन्स रहेंगे। एग्जाम्पल में कौन कौन आ गया, कोलोफोनी, पोडोफाइलम, कैनाबिस, जलप, capsicum, turmeric, balsam of tolu, Peru, asafoetida, हींग आ गया, मिर आ गया, जिंजर आ गया, ठीक है ना। तो ये रेजिन्स हैं सारे, ये सारे सारे क्या हैं, रेजिन्स हैं। Alkaloid, these are nitrogenous substance, इनके अंदर क्या होता है, <laughs> नाइट्रोजन होती है, ठीक है। अभी ऊपर हमने एक जगह पढ़ा था, कहाँ गया, टेनिन, ये नॉन नाइट्रोजनस है तो कंपैरिजन हो जाएगा। अच्छा, अल्कोलाइड नाइट्रोजनस होते हैं। अब जिनके अंदर पायरिडीन पाया जाएगा वो पिपरिडीन पाया जाएगा, वो एक में डाल दिया। जिनके अंदर ट्रोपिन पाया जाएगा, किसी के अंदर क्विनोलिन नाइट्रोजन कंपाउंड पाया जाएगा, किसी के अंदर आइसोक्विनोलिन नाइट्रोजन कंपाउंड पाया जाएगा। तुम लोग एक काम कर सकते हो, ये जितने नाम है ना इनका जब डालोगे इंडोल डेरिवेटिव पाए जाएंगे, अमीन्स पाए जाएंगे, प्यूरिन्स पाए जाएंगे। इनके नाम को जब तुम डालोगे ना, इन डालना आइसोक्विनोलिन स्ट्रक्चर, इंडोल स्ट्रक्चर, उनके अंदर एक नाइट्रोजन लगा होगा और स्ट्रक्चर अलग अलग होते हैं, बट ये सबके सब क्या होते हैं, अल्कलॉइड होते हैं, क्योंकि इनके अंदर नाइट्रोजन सब्सटेंस होते हैं, तो उनको सबको हमने किस में डाल दिया, अल्कलॉइड में डाल दिया, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक एक कैटेगरी ये आ गई। प्रोटीन होता है किसी किसी के अंदर, जेलेटिन, फिसिन, पपैन, विटामिन हो सकते हैं ईस्ट के अंदर, टर्पिनिन्स हो सकते हैं, रसन, रसना और कॉलिसिन। तो ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, यानी कि वहां पर दो ज्यादा इंपॉर्टेंट आ जाते हैं, एक मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर वाला और एक chemical classification, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये तो याद होने की, यहाँ से वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारे पास काफी फंसेंगे, और ये वाला पार्ट जो है कहीं ना कहीं रिपीट होगा चैप्टर नंबर फोर में, फाइव में, ठीक है ना। ये वाले पार्ट वापस से रिपीट होंगे तो कहीं ना कहीं तुमको और मजा आएगा आगे पढ़ने में। क्लियर है बातें? अब इसकी merit, it is popular approach for phytochemical study. Phytochemical, phyto मतलब प्लांट और उसके केमिकल, प्लांट के केमिकल की स्टडी के लिए बहुत अच्छा अप्रोच है ये। डीमेरिट क्या है? Ambiguities arise when particular drug possesses a number of compounds belonging to a different group of compounds. Uh, number of compound, अच्छा यहाँ पे एम्बिग्यूटी यहाँ पे सिंपल लिख लेना। कई बार उसके अंदर क्या होता है, एक से ज्यादा केमिकल होते हैं, वो अलग-अलग में काम करता है। एक चीज है उसके अंदर तीन चार केमिकल पाए जा रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट में भी आ रहा है, दूसरे में भी आ रहा है, दूसरे में भी आ रहा है। तो इस तरीके से फिर क्या है, उसकी स्पष्टता खत्म हो जाती है कि उसको हम किस कैटेगरी में रखें। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? Next and the last one क्या है अपना, कीमोटैक्सोनॉमिकल, यानी कि यहां पर हमने कीमो केमिकल आ गया और टैक्सोनॉमी है ना, टैक्सोन आ गए, टैक्सोन वाइज केमिकल, यानी कि किंगडम को छोड़ दें अगर हम लोग तो फाइलम, फाइलम, फाइलम बोल रहा हूं, डिवीजन आ जाएगा, क्लास, ऑर्डर, फैमिली है ना, जीनस और स्पीसीज। तो क्लास, ऑर्डर, फैमिली, इनमें क्या केमिकल है, किस क्लास में क्या केमिकल है, इस क्लास में क्या केमिकल है, इस क्लास में क्या केमिकल है। तो केमिकल के आधार पर जब हम लोग टैक्सोनॉमी भी कर रहे हैं केमिकल के आधार पर, केमिकल का भी साथ साथ चल रहा है, तो वो कहलाता है कीमोटैक्सोनॉमिकल, है ना। केमिकल, अच्छा ये दोनों केमिकल एक साथ में आ रहे हैं, ये दोनों केमिकल इसमें आ रहे हैं, तो यहां पर हम लोग केमिकल और टैक्सोनॉमी दोनों साथ साथ चलेंगी, ठीक है। और ये सबसे लेटेस्ट माना जाता है, सबसे अच्छा माना जाता है। This system of classification relies on the chemical similarity of a taxon. किसी टैक्सॉन में केमिकल वन, ठीक है, मतलब मान लो इसके अंदर एक है ना, ये मान लो ऑर्डर है, ऑर्डर के अंदर दो हैं, दो स्पीसीज, दो स्पीसीज हैं एस वन और एस टू, इनके अंदर केमिकल सिमिलरिटी है कि नहीं है, या केमिकल सिमिलरिटी कैसी है, तो एक ही टैक्सॉन के अंदर केमिकल सिमिलरिटी आ रही है तो उसके आधार पर ये हमारा क्या चलता है, कीमोटॉक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशन चलता है। That is, it is based on the existence of relationship between constituent in various plant, है ना, अलग-अलग प्लांट में केमिकली एक ही टैक्सॉन में है, ऑर्डर में दो तीन तरह के प्लांट हैं, ठीक है, अलग-अलग ऑर्डर के, और उनमें आपस में केमिकली क्या रिलेशनशिप है उसकी यहाँ पे बातें होती हैं। There are certain types of chemical constituent, कुछ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं that characterize certain classes of plant, कुछ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट कुछ खास क्लास में ही पाए जाएंगे। This gives birth to entirely a new concept. अब वो जो केमिकल है, मतलब ये केमिकल है, मतलब वही क्लास होगी, इसी क्लास का प्लांट होगा। अब इसने एक नए कॉन्सेप्ट को जन्म दे दिया, ठीक है, ऑफ कीमोटॉक्सोनॉमी।
किसी खास टैक्सोन में ही ये केमिकल पाया जाएगा, तो हो गया कीमोटॉक्सोनॉमी, ठीक है। But utilizes chemical facts characters for understanding the taxonomical status, relationship and the evolution of the plants. तो क्या बोल दिया यहाँ पर, लंबी सी एक बात होगी, ओके बात फिर से करते हैं यहाँ से। There are certain types of chemical constituent that are characterize certain classes of plants. कुछ खास क्लासेस ऑफ प्लांट्स में ही पाए जाएँगे और उससे हम लोग उसको कैरेक्टराइज कर लेते हैं। This gives birth to entirely a new concept of chemotaxonomy, ठीक है ना। इसने एक नए कॉन्सेप्ट को जन्म दे दिया जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कीमोटॉक्सोनॉमी कहते हैं, जो कि डैट यूटिलाइजेस, ये यूटिलाइज करता है। कीमोटॉक्सोनॉमी क्या यूटिलाइज करता है, chemical facts character for chemical facts और कैरेक्टर, ठीक है। कीमोटॉक्सोनॉमी में हम लोग क्या कर रहे हैं, chemical characters for understanding the chemical status. हम लोग केमिकल कैरेक्टर्स जो होते हैं प्लांट्स को, उनको क्या कर रहे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं for understanding the taxonomical status, relationship and the evolution of the plants. इन तीन चीजों के लिए, एवोल्यूशन के लिए, उनके आपस में रिश्तेदारी के लिए और कीमो टैक्सोनॉमिकल स्टेटस को जानने के लिए हम लोग उसके केमिकल कैरेक्टर को, ठीक है ना, यानी कि इस बार हमने क्या किया, उसकी टैक्सोनॉमी डिसाइड करने के लिए उसके केमिकल कैरेक्टर को हमने यहां पर आगे रखा और उसके हिसाब से हमने इसको क्लासिफाई किया। फॉर एग्जाम्पल देखो यहां पर tropane alkaloid generally occur among the member of Solanaceae. जो ट्रोपेन अल्कलॉइड होते हैं वो ज्यादातर कहां पाए जाते हैं, सोलेनेसी फैमिली में पाए जाते हैं। There by, ठीक है, serving as a chemotaxonomy marker, है ना। अब जिसके द्वारा हमारा क्या हो गया, अच्छा ट्रोपेन अल्कलॉइड है तो हम आंख बंद करके क्या कह देंगे कि ये सोलेनेसी फैमिली है, यानी किसी के अंदर हमको दिख गया अच्छा इसके अंदर क्या है, ट्रोपेन अल्कलॉइड, तो ये सोलेनेसी फैमिली को बिलोंग कर रहा होगा, हो गया मार्कर, है ना, कीमोटॉक्सोनॉमिक मार्कर हो गया, ठीक। Similarly other secondary plants metabolites can serve as the basis of classification of crude drug. Secondary metabolites के आधार पर भी हम लोग क्लासिफाई कर सकते हैं। सेकेंडरी मेटाबोलाइट पता है ना, वही अल्कलॉइड वगैरह जो होते हैं, ठीक है। अब देखो एक और है, the berberine alkaloid in Berberis and Argemone, rutin in Rutaceae members, Ranunculaceae alkaloid among its members etcetera are other example. यानी कि बर्बरीन अल्कलॉइड बर्बेरिस में पाया जाएगा, है ना, ये कुछ और एग्जांपल है जो स्पेसिफिकली उसी में ही पाए जाते हैं, कहीं और नहीं मिलेंगे, ठीक है। बर्बरीन आ गया, आर्जिमोन आ गया एंड आर्जिमोन, ठीक है, in Berberis and Argemone, rutin आ गया in Rutaceae members, Ranunculaceae alkaloid among its member, ठीक है ना। Or other example. It is the latest system of classification that gives more scope for understanding the relationship between chemical constituent, है ना। ये एक लेटेस्ट सिस्टम है जो हमको एक अंडरस्टैंडिंग देता है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट को समझने की, देयर बायोसिंथेसिस, उनके कैसे बनते हैं वो किसी प्लांट के अंदर, एंड देयर पॉसिबल एक्शन, और उनका क्या एक्शन होगा हमारी बॉडी पर, ठीक है। तो लेटेस्ट सिस्टम है, अच्छा माना जाता है। तो हमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये समझना है, केमिकल के आधार पर केमिकल बेसिस पर हमने टैक्सोनॉमी कर रहे हैं, केमिकल बेसिस पर टैक्सोनॉमी हो रही है। क्लियर है, ये बात समझ में आई? तो ये था हमारे पास चैप्टर नंबर टू। जैसे मैंने कहा था बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, लेकिन हाँ अच्छा चैप्टर है, ठीक है। तो ये होगी सारी बातें। अब फटाफट हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, अपने ऐप के बारे में। यस, जो चैनल है हमारा mind nurture, इसी के नाम से एक ऐप हम लोगों ने बनाया है, ठीक है ना, जो आप ही लोगों के लिए है, जिसमें आपको d pharma कोई एग्जाम में प्लस exit exam में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, जिसके अंदर आपको बहुत सारे questions, multiple choice question, multiple choice question और बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, ठीक है ना। तो जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है, एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट exit exam के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो, समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे exit exam में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो exit exam बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। first year पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.